हेलो फ्रेंक्स, व्यंजनी व्यंजन में आपका स्वागत है मैं आर्तिय अक्रॉाल आज आपके लिए लेके आई हूँ एक ऐसी सबजी जिसमें सबजी का टेस्ट हो आएगा साथ में अचार कर भी टेस्ट आएगा आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ अचारी आलू बहुत ही टेस्टी बहुत ही चेक पटी चलिए हम स्टार्ट करते हैं बनाना इसके लिए हमें चाहिए उबले हुए आलू छोटे साइस के थोड़ी सी चॉप किया हुई लैसुन चॉप किया हुआ प्याज लॉंग शेप में कटी हुई हरी मिर्च, चॉप किया हुआ टमाटर, जीरा, गरम मसाला, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, स्वादा नसार नमक, अचार का मसाला, कसूरी मेथी, और ओएल, अब हम एक पैन में ओएल डालेंगे, ओएल जब गरम हो जायगा, तो हम इसमें डालेंगे जीरा, जीरा तड़कने लग जाए तो हम इसमें डालेंगे लहसुन, चौप किया हुआ लहसुन, हरी मिर्च और इसे चलाएंगे ताकि थोड़ा सा हमारा लहसुन पक जाए अब हम इसमें चौप किया हुआ प्याज डालेंगे और उसे सोते होने तक पकाएंगे प्यास सोते हो गया है हम इसमें डालेंगे चॉप किया हुआ टमाटर हल्दी पाउडर लाल मिर्च पाउडर धनिया पाउडर गरम मसाला और इसे हम मिक्स करेंगे जब तेल छोड़ने लग जाएगा तो मतलब हमारा ये ग्रेवी पग गई है अब हम इसमें डालेंगे अचार का मसाला अचार तो सबके घरों में बनता है तो घर में सबके अचार का मसाला मिल जाएगा आप उसे डालिए और साथ में हम डालेंगे उबले हुए छोटे साइस के हमारे ये आलू इसको हम मिक्स करेंगे खुब अच्छे से इसे मिक्स करेंगे और इसे दो मिन्यक तक हम कूप करेंगे स्लो फ्लेम पर अब हम इसमें डालेंगे नमक इसको मिक्स कर लेंगे इसे कवर करके हम पान से साथ मिनाट तक स्लो फ्लेम पर पकाएंगे ये दिखिए हमारा ये अचारी आलू कितना कलर्फुल लग रहा है बहुत ही प्यारा लग रहा है इसे बीच-बीच में हम चलाते रहेंगे अब हम इसमें डालेंगे सबसे लाष्ट में कसूरी मेथी कसूरी मेथी का फ्लेवर बहुत अच्छा आता है कसूरी मेथी हमने डाला और इसको मिक्स कर देंगे ये देखिए अचारी आलू ये ओइल छोड़ने से पता चल जाता है कि सारे मसाले पग गए है अबस हमारा अचारी आलू तयार हो गया है इसे हम कवर कर देंगे बस एक मिनट बाद हम इसे वापस से खोल के देखेंगे ये देखिए कितना अच्छा पग गया है ये बहुत ही अच्छा लुकाया हुआ है अचारी आलू का अब हम इसकी प्लेटिंग करते हैं ये दिखिए अचारी आलू बहुत ही स्वादिश्ट बहुत ही लाजवाब हमारा ये अचारी आलू इसे हम गार्णिश कर देंगे धनिया से चौप किया हुआ हरा धनिया आप पराखे के साथ खाईए या चावल के साथ खाईए अचारी आलू बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चेकपटी है अगर आपको हमारे ये वीडियो पसंद आता है तो दोस्तों प्लीज शेर और सब्सक्राइब करना ना भूलें व्यंजनी व्यंजनसे में आर्ची अगरवाल नमस्कार